नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. अगर आप Israel, Iran, Palestine, West Bank, Gaza, US इन सब के बारे में जब आप कलेक्टिवली बात करेंगे तो आपको ये समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली कौन से पॉइंट को टच किया जाए और कौन से पॉइंट को छोड़ा जाए, क्योंकि हर इवेंट अपने आप में उतना ही इम्पॉर्टेंट है और हर इवेंट कहीं ना कहीं दूसरे इवेंट से कनेक्टेड है। अगर हम बीते एक सालों की बात करें या स्पेसिफिकली हम 7 अक्टूबर 2023 से अगर हम बात करें तो जिस तरीके से हमास ने इसराइल के ऊपर अटैक किया था, इस एक्शन को कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता है और इमेंस अमाउंट ऑफ ब्रूटैलिटी का इस्तेमाल किया गया था। लेकिन वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट हैं जिनका ये मानना है कि इसराइल को पहले ही मालूम था कि हमास ऐसा कुछ अटैक करने वाला है और बेंजामिन नेत और बेंजामिन नेतन्याहू और उनके टीम ने इस अटैक को होने दिया ताकि उस अटैक के होने के बाद वो हाइपर नेशनलिज्म का जो फीलिंग्स है उसका इस्तेमाल करें और जो पूरा का पूरा जो एक मोमेंटम गेन हो रहा था जो कि बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ हो रहा था उसको वो किसी भी तरीके से रोकें। तो इसका क्या मतलब हुआ? तो इसका मतलब ये होता है कि हमास ने जब इसराइल के ऊपर अटैक किया था तो उसके ठीक पहले बहुत सारे ऐसे प्रोटेस्ट हो रहे थे नेतन्याहू के खिलाफ जहां पे लोग सड़कों पे उतर रहे थे। तो ठीक जब हमास अटैक करता है उसके पहले जो मोमेंटम था वो नेतन्याहू के खिलाफ में था, लेकिन जैसे हमास अटैक कर देता है उसके बाद बहुत दिनों तक जो सपोर्ट था वहाँ के जो सिविलियंस का वो सरकार के साथ आ जाता है। लेकिन जैसे लेकिन जैसे जैसे ये वॉर आगे बढ़ रहा वैसे वैसे जो लोग हैं उनको अब समझ में आना शुरू हो रहा, जहाँ पे उनको ये रियलाइज़ हो रहा कि बेंजामिन नेतन्याहू किसी भी तरीके से जो लोग पकड़े गए थे हमास के द्वारा उसको छुड़ाने में इंटरेस्टेड नहीं है, बल्कि वो ये चाहते हैं कि इस वॉर को और भी लंबा किया जाए ताकि जो मैक्सिमम पॉलिटिकल बेनिफिट है उसे अचीव किया जाए। इसी बीच अगर हम बात करें तो इसराइल के संबंध मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ काफ़ी अच्छे हो गए हैं बीते कुछ सालों में, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे देश है जो डायरेक्ट एक थ्रेट पोज करता है इसराइल को। उसमें से सबसे ऊपर है iran, क्योंकि iran और इसराइल के संबंध अच्छे नहीं हैं और इसराइल को सपोर्ट करता है usa, तो हर उस देश के खिलाफ usa खड़ा रहता है जिस देश के संबंध इसराइल के साथ अच्छे ना हो। क्योंकि हम लोग एक जियोपॉलिटिकल इवेंट को समझने का कोशिश कर रहे हैं तो इसीलिए हमें बिल्कुल भी इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है और जो चीज़ जैसा हो रहा हम ये कोशिश करें कि उस चीज़ को उसी तरीके से हम देखें। जहाँ तक बात किया जाए US का या कोई भी ऐसे देश का, तो जो देश जितना मजबूत होता है वो अपने इच्छा को उसी हिसाब से वो इम्पोज करता है पूरे दुनिया के ऊपर। क्योंकि इसराइल और iran के बीच में संबंध अच्छे नहीं हैं तो इसराइल हर वक्त यही कोशिश करता है कि जो iran के टॉप लीडर्स हैं या टॉप साइंटिस्ट हैं, उनको वो टारगेट करता है और उनको टारगेटेड तरीके से मारता भी है। हालाँकि इसराइल कभी ये एक्सेप्ट नहीं करता है पब्लिकली कि उसने किसी भी तरीके का असैसिनेशन को किया है, लेकिन रिसेंटली कुछ ऐसे किलिंग्स को किए गए हैं जिसके बाद जो iran के सुप्रीम लीडर हैं उनका जो पोजीशन है उसको डायरेक्टली चैलेंज पहुंचा है। चाहे वो तेहरान में इस्माइल हनिया को मारना हो गया हो या और भी अलग-अलग तरीके से इनके टॉप लीडर्स को मारना हो गया हो। तो इस चीज़ को आप बहुत ही प्रैक्टिकल तौर पे समझिए कि आप किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट हैं या वो देश का जो सबसे ऊपर पोजीशन पे बैठे हैं वो आप ही बैठे हुए हैं, तो अगर आपके देश में रेगुलर अटैक हो रहा और किसी भी तरीके से अगर आप उस अटैक का जवाब नहीं दे रहे हैं तो लोग आपके जो अथॉरिटी है उसको क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए iran भी मल्टीपल टाइम्स ये थ्रेट किया है कि वो इसराइल के ऊपर अटैक करेगा। लेकिन एक चीज़ जो हमें समझना है वो ये है कि अगर किसी भी तरीके से अगर आपका ओपोनेंट usa रहता है तो आपके पास वो क्षमता नहीं रहता है जहां पे आप US के ऊपर अटैक करें। ऐसा ही हमें कुछ देखने को मिलता है israel iran में भी। तो जब भी किसी भी तरीके का iran के टॉप लीडर्स को मारा जाता है तो iran के द्वारा कुछ क्लेम किया जाता है, कुछ स्टेटमेंट को जारी किया जाता है जहां पे वो ये कहते हैं कि वो इस अटैक का बदला लेंगे। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है, लोगों का गुस्सा ठंडा होता है, तो वो सारे जो स्टेटमेंट दिए जाते हैं वो कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में चले जाते हैं। इसी बीच 27 अगस्त को iran के सुप्रीम लीडर अयातुल्ला खोमेनी के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया जाता है जहां पे वो ये कहते हैं कि वो US के साथ बातचीत करना चाहते हैं। इसके पीछे का वजह एक नहीं बहुत सारे हैं। iran के ऊपर मल्टीपल सैंक्शंस लगाए जा चुके हैं जिसके कारण iran की जो इकॉनमी है वो ऑलमोस्ट क्रम्बल कर रही है। तो iran भी किसी ना किसी तरीके से वो चाहता है कि उसके देश का जो ऑयल है वो ग्लोबल मार्केट में पहुंचे। और साथ में जो एक चीज़ के बारे में ऑलमोस्ट बहुत सारे एक्सपर्ट्स कहते हैं वो ये कहते हैं कि iran के पास इतना यूरेनियम तो आ चुका है या इन, या इनफैक्ट कह लो कि एनरिच्ड यूरेनियम आ चुका है कि जिस यूरेनियम का इस्तेमाल करके iran लगभग 3 से लेके 5 न्यूक्लियर वेपन बना लेगा। तो किसी भी तरीके से अगर iran न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लेता है तो जो मिडिल ईस्ट का जो सिचुएशन है या जो सरकमस्टांसेस है वो कंप्लीट तरीके से बदल जाएगा। जहां तक बात किया जाए iran के न्यूक्लियर प्लान या प्रोग्राम के बारे में, तो साल 2015 में US और कुछ यूरोपियन कंट्रीज मिलके एक ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान के साथ आते हैं जहां पे उनका ये मानना था कि iran को अब फर्दर न्यूक्लियर प्रोग्राम में आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा, और जिसके कारण क्या था कि iran के ऊपर कुछ जो सैंक्शंस थे उसको कम किए गए थे। लेकिन यहाँ पे भी जो इनसाइड स्टोरी कहता है वो ये कहता है कि इसराइल किसी भी तरीके से ये नहीं चाहता है कि iran अपने ऑयल को मार्केट में बेचे, क्योंकि इसराइल को ऐसा लगता है कि अगर किसी भी तरीके से iran के पास अधिक पैसे आएंगे तो वो कभी ना कभी या किसी ना किसी तरीके से वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम या प्लान को वो आगे बढ़ाएगा, जिसका कि जो इमीडिएट खतरा है वो इसराइल को होने वाला है। इन्हीं सबको देखते हुए साल 2018 में Donald Trump joint comprehensive plan से वो पीछे आ जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि जो भी एक कॉम्प्रोमाइज़ या एक डायलॉग चल रहा था US, यूरोपियन कंट्रीज़ और iran के बीच में, वो टूट जाता है। और उसके बाद क्या होता है कि iran और भी एग्रेसिव तरीके से अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर वो काम करना शुरू कर देता है, जहाँ पे मल्टीपल ऐसे रिपोर्ट्स पब्लिश हुए हैं जो कि ये बता रहा कि iran काफ़ी क्लोज पहुंच चुका है न्यूक्लियर वेपन डेवलप करने के लिए। ये हो सकता है कि चलते फिरते हमारे दिमाग में ये सवाल आ जाए कि क्या usa और iran के बीच में संबंध शुरू से इतने ख़राब थे? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। iran एक ऑयल रिच कंट्री है और जब आपके देश में काफ़ी सारे रिसोर्सेज होते हैं तो बहुत सारे अलग-अलग देशों का जो नज़र होता है वो आपके देश में होता है। और जहाँ तक हम बात करें US और कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ का, जैसे कि उसमें यूके हो गया, फ्रांस हो गया, ये सारे देश प्रोपेगेंडा चलाने में काफ़ी माहिर होते हैं। जहाँ तक बात किया जाए iran और US के बारे में, तो इनके संबंध 1979 का जो इस्लामिक रेवोल्यूशन होता है उसके बाद से काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन यही iran है, जब इस iran में जो हेड ऑफ स्टेट थे वो जब US के हिसाब से थे तो iran और US के बीच में संबंध काफ़ी अच्छे थे। लगभग 1950 से लेकर 1954-55 के आसपास तक iran में ऑयल क्राइसिस होता है, जहां पे 1953 में iran में एक तख्ता पलट किया जाता है और इस तख्ता पलट के पीछे US का सीआईए का बहुत बड़ा रोल रहता है, सपोर्टेड बाय यूके भी रहता है। इसमें क्या होता है कि Mohammad Mosaddegh को सत्ता से हटा दिया जाता है, क्योंकि उनका जो फैसला था वो ये था कि iran के पास जो ऑयल रिजर्व है उसको वो nationalize कर दिए थे। तो जब ऑयल रिजर्व को वो nationalize कर दिए थे तो US, यूके और भी जो कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ थे उनको वहाँ से जाना पड़ता। तो यहाँ से भी एक चीज़ हमें समझ में आ जाना चाहिए कि जब भी US किसी दूसरे देश के सरकार के बारे में जब वो बुरा बोलना शुरू कर देता है तो आप समझ जाना कि कहीं ना कहीं उस देश में तख्ता पलट होने वाला है। तो 1953 में जब तख्ता पलट होता है तो उसके बाद US और यूके के द्वारा इस्टेब्लिश किया जाता है एक कंप्लीट तरीके से पपेट को, जिस पपेट का नाम रहता है मोहम्मद रेज़ा। और वो मोहम्मद रेज़ा एग्जैक्टली वही करते हैं जो US और यूके चाहता है। तो कहने का मतलब है कि US और यूके का जो इंटरेस्ट था वो मोहम्मद रेज़ा के माध्यम से कंप्लीट तरीके से सेटिस्फाई हो रहा था। लेकिन स्लोली एंड ग्रेजुअली क्या हुआ कि वहाँ के लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया, गुस्सा काफ़ी बढ़ गया और 1979 तक आते आते ये गुस्सा अपने आप में इतना ज़्यादा हो गया था कि मोहम्मद रेज़ा को देश छोड़ के भागना पड़ गया। क्योंकि मोहम्मद रेज़ा देश छोड़ के भाग गए थे तो इसलिए US और यूके का जो इंटरेस्ट था या उसका जो ऑयल के ऊपर नज़र था वो उनका वहाँ से जो इंटरेस्ट था वो आना बंद हो जाता है। तो इसलिए भी जो iran होता है उसके बारे में पब्लिकली इस तरीके से दिखाया जाता है जैसे कि iran एक काफ़ी बुरा देश है। लेकिन अगर आप इसके बारे में और पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जितना भी जो 1950 के बाद जो तख्ता पलट हुआ है पूरे दुनिया में, उसके पीछे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया है US के द्वारा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.